तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे jee main 2024 का determinants का बेहद शानदार सवाल। सवाल क्या कहता है कि अगर फंक्शन इस determinant के बराबर है तब आपको बताना f dash zero by five किसके बराबर होगा, यानी फंक्शन का डेरिवेटिव की बात कर रहा है, और फंक्शन का डेरिवेटिव यानी इस determinant के डेरिवेटिव की बात कर रहा है। और determinant का डेरिवेटिव कैसे होता है जरा जानिएगा। देखिए थोड़ा गौर से देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा। यहां पर A B C D E F G H I को आप कांस्टेंट कंसिडर मत करिएगा, ठीक है। तो जब आप किसी determinant का डेरिवेटिव कर रहे होते हैं तो पहले आप किसी रो का डेरिवेटिव करते हैं, बाकी दो रोज को आप सेम रखते हैं, सेम विद कॉलम्स। तो हम रोज में दिखा रहे हैं, आपने पहली रो को डिफरेंशिएट किया तो बाकी दो को आपको सेम रखना पड़ेगा। प्लस जब आपने सेकंड रो को डिफरेंशिएट किया तो फर्स्ट और थर्ड को आपको सेम रखना पड़ेगा। प्लस जब आपने थर्ड कॉलम थर्ड रो को डिफरेंशिएट किया तो आपको फर्स्ट और सेकंड रो को सेम रखना पड़ेगा। और आप तीनों को साइमल्टेनियसली नहीं कर सकते, इसके डेरिवेटिव का बिल्कुल मतलब नहीं, आप तीनों को साइमल्टेनियसली एक ही फ्रेम में कर दें, ऐसी गलती आपको नहीं करनी है, है ना। एक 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 करके आपको करना है और बीच में प्लस लगता हुआ चला जाएगा। तो जब हम इसे डिफरेंशिएट करेंगे, ध्यान से सुनिएगा, एफ डैश एक्स हम निकालेंगे तो सबसे पहले आएगा पहला डेरिवेटिव, तो आएगा एट, भाई टू तो कांस्टेंट था, कॉस की पावर फोर का आ जाएगा फोर, तो एट कॉस की पावर थ्री एक्स और कॉस एक्स का minus sine x, two sine की पावर फोर एक्स का आएगा एट साइन की power three x cos x, three का तो जीरो हो जाएगा, साइन स्क्वायर टू एक्स का हो जाएगा टू साइन टू एक्स और साइन टू एक्स का two cos two x, two cos two x इस प्रकार से आएगा। और बाकी दो जो है वो सेम रहेंगे, वो सेम रहेंगे, प्लस बात ऐसे बात ऐसे आगे बढ़ेगी। अब हमने क्या देखा, जो ये पहला रो का डेरिवेटिव हुआ उसमें यहां भी साइन एक्स आया, इसमें भी साइन एक्स आया और इसमें भी साइन एक्स आया, और हमें निकालना डेरिवेटिव जीरो पर। तो जब जब मैं फंक्शन के अंदर x की वैल्यू जीरो डालूंगा तो साइन जीरो जीरो, यानी ये पूरे का पूरा क्या बनेगा जीरो, ये पूरे का पूरा जीरो और ये पूरे का पूरा भी जीरो बनेगा। और अगर किसी determinant की कोई पर्टिकुलर रो के या कॉलम के, इनफैक्ट यहां पर रोज की बात चल रही है, किसी पर्टिकुलर रो के अगर सभी एलिमेंट जीरो हो गए तो उसका आंसर तो जीरो हो गया, तो इस वाले हिस्से का तो आंसर जीरो हो गया। लेकिन सर बात अभी आगे भी तो है ना, आप अभी सेकंड रो का भी तो करोगे ना। अगर सेकंड का भी करूंगा तो ध्यान से देख, इसमें भी फोर साइन क्यूब आएगा तो साइन तो आ गया, इसमें भी टू साइन टू एक्स आएगा, आ गया। अब इसके डेरिवेटिव में इसका तो जीरो हो जाएगा, टू कॉस की पावर फोर एक्स तो क्या आएगा टू को, अरे टू कॉस की पावर फोर एक्स में आया तो था साइन, ये तो लिखा हुआ है, ये तो था, इसका इसका डेरिवेटिव सेम ही तो है, थ्री तो ना कंट्रीब्यूट करेगा, तो सब में फिर साइन आ रहा है।
अगेन फिर जीरो हो जाएगा। और आखिरी वाले स्टेप में जब आप करोगे, इसका डेरिवेटिव में साइन आएगा, इसके डेरिवेटिव में साइन आएगा, और इसके derivative sine square two x, two sine two x और फिर साइन टू एक्स का टू कॉस टू एक्स, उसके अंदर फिर साइन आएगा। यानी कि जब आप इसे सॉल्व कर रहे होंगे तो पहला केस भी पूरा जीरो बनेगा, क्योंकि पूरी रो जीरो बन जाएगी। इस पहले वाले पे रो वन बनेगी, दूसरे में जब रो टू का डिफरेंशिएशन होगा तो रो टू जीरो बनेगी और रो थ्री जीरो बनेगी। वो भी कब, जब आप एक्स की जगह जीरो पुट कर रहे होंगे। तो derivative of the function at zero will be equal to zero, तो आंसर आपका जो आएगा वो जीरो ही आएगा। मैं उम्मीद करता हूं ये बात आपको समझ में जरूर आई होगी।